नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक डिजिटल और मैं हूँ आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गोठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिए, एक तो नौकरी के लिए ग्रेजुएशन करने के बाद जब पढ़ाई के आदमी अब नौकरी के लिए तैयारी करे, हाल ये है कि एक तो नौकरी जल्दी से निकलती नहीं, भर्ती है, ठीक है, हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, अब हालाँकि राष्ट्रीय स्तर पर भी स्थिति बहुत ज़्यादा अलग नहीं है। एक तो भर्ती निकलती नहीं, निकल जाए तो फिर उसका एग्ज़ाम पता नहीं कब होगा, ये समझ में नहीं आता। एग्ज़ाम हो जाए तो साहब पर्चा लीक हो जाता है, ठीक है ना, और पर्चा लीक हो जाए तो उसके बाद अब वो जो एग्ज़ाम दिया है वो बचेगा या दोबारा से री एग्ज़ाम होगा, ये अलग टेंशन।
सही बात है।
और ये सब भी ना हो, सब कुछ चंगा अगर रहे तो पता चलता है कि आप तो जिस योग्य थे जिस एग्ज़ाम के लिए, अब आपको हम अयोग्य करार देते हैं। ये कहानी उत्तर प्रदेश की है। उत्तर प्रदेश के पुलिस विभाग में Head Radio Operator की भर्ती निकाली गई और विधानसभा चुनाव से ठीक पहले भर्ती निकाली गई, 900 कुछ ये भर्ती थी, और लोकसभा चुनाव से ठीक पहले परीक्षा करवाई गई। ये जो ठीक पहले वाली बात है इसको भी आप समझिए, इतने तक भी ठीक था। पहले कहा गया कि इसमें जो B Tech होल्डर हैं वो इसके अंदर एलिजिबल हैं इस एग्जाम को देने के लिए, इस पद के लिए जो Head Radio Operator की उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती है, और डिप्लोमा वाले तो इसमें देते ही हैं। एग्जाम होने तक, इवन 16 अप्रैल तक, अभी जो तब तक ये कहा जा रहा था कि नहीं आप लोग एलिजिबल हैं, लेकिन 7 दिन बाद 23 अप्रैल को जो जानकारी पुलिस विभाग के माध्यम से जो जिन्होंने एग्जाम दिया था, जो पीड़ित हैं छात्र अभ्यर्थी, उनको ये बताया गया जो B Tech होल्डर्स हैं, नहीं इसके लिए आप एलिजिबल नहीं हैं, जो B Tech वाले हैं वही एलिजिबल हैं, मामला कोर्ट में भी है। ये उत्तर प्रदेश का हाल है। अब वो लोग सड़क पर हैं। तो सवाल ये कि चिराग आखिर हो क्या रहा है, एग्जाम आखिर कोई नौकरी कैसे हासिल करेगा, ये क्या आ, पैमाना है कि पहले योग्य बताया जाए, फिर जब आंसर किया जाए, सब चीज़ें हो जाए, उसके बाद नहीं नहीं आप उसके लिए योग्य नहीं है, वो सिर्फ डिप्लोमा के लिए था। कहाँ चूक हुई है इसमें?
आरोपों पर अगर जाए तो तो साफ साफ जो डिग्री धारक है जिन्होंने एग्जाम दिया B Tech वालों ने, उनका कहना है कि जी डिप्लोमा वालों के नंबर जो है वो कम आए हैं, उनको दिक्कत हो रही है, इसलिए वो इस तरह की कोर्ट चले गए हैं और हमें जो है ये रिलीफ नहीं मिला है।
हम्म हम्म हम्म
सवाल ये उठता है उन्नीस में आपने अप्रूव कर दिया, बीस में भर्तियाँ निकाली, बाईस में आ, उसके बाद एग्जाम हुआ, सॉरी
हम्म हम्म बाईस में वैकेंसी निकली, चौबीस में एग्जाम हुआ।
वैकेंसी चौबीस में एग्जाम हुआ।
हम्म
सवाल ये उठता है कि जब ये सारी चीज़ें हो रही थी तो तब तो अप्रूवल था, तब तो B Tech वाले दे सकते थे, जो डिग्री धारक तो दे सकते थे, लेकिन अचानक ऐसा क्या हो गया जो चेंज हो गया। अभी स्टे कोर्ट ने नहीं दिया अभी चूंकि हियरिंग चल रही है तो ऑब्वियसली वो छात्र परेशान है और ऐसे सैकड़ों छात्र हैं जो परेशान हैं, जिनमें हमने कल देखा कि कई लोग तो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो लोग धरने पर बैठे हुए हैं।
अरे प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो लोग, लखनऊ में धरने पर बैठे हुए हैं ये लोग।
अब आप देखिए ना, यूजी नेट परीक्षा रद्द हो गई, नेट वाला जो मामला है वो अभी चल ही रहा है, सीबीआई उसको इंक्वायर कर रही है, पेपर वाला।
हम्म। हम्म, नीट का जो रायता फैला हुआ है। हम्म।
इसके अलावा हम देख रहे हैं दो तीन परीक्षाएं और रद्द हुई हैं इसके आसपास। ये हो क्या रहा है? मतलब आप सोचिए कि पुलिस की कांस्टेबल भर्ती रद्द हो गई, उसका एग्जाम अभी होना है।
अरे उत्तर प्रदेश पुलिस की तो पहली कांस्टेबल की भर्ती जो है रद्द पड़ी है। हाँ।
तो एक तरफ, और वो तो हमने देखा था कितने लाखों लोगों ने
हम्म। नहीं, मेरा मेरा क्वेश्चन ये है कि जो देखिए है तो अधिकारियों की चूक ना भाई, सीधे सीधे अधिकारियों की चूक है ना भाई। आप कोई भर्ती निकाल रहे हैं फॉर एग्जांपल, हम भी अपने नहीं, हमारे यहाँ भी कोई वैकेंसी किसी विभाग में निकलती है तो हम उसमें डालते हैं ना कि इसमें एलिजिबिलिटी क्या क्या रहेगी कि भाई वो न्यूनतम ग्रेजुएशन हो, आ, उसके पास दो से तीन साल का अनुभव हो, उसे हिंदी अंग्रेज़ी अच्छी तरीके से लिखनी और पढ़नी आती हो।
कोई
आ, हम भी तो ये चीज़ें लिखते हैं ना, हम ये तो नहीं कहते ना भर्ती होने के बाद नहीं नहीं तुम्हें हिंदी अंग्रेजी के साथ तुम्हें मराठी भी आनी चाहिए थी, हिंदी अंग्रेजी तुम्हें तेलुगु और तमिल भी आनी चाहिए थी, तुम इसके लिए काबिल नहीं हो।
हम्म, हम्म,
ये हम अगर हमको चाहिए होगा तो हम पहले लिखेंगे ना, बाद में तो नहीं कहेंगे ना सिलेक्ट होने के बाद। यही सवाल है ना इसके अंदर कि जब जब आपने भर्ती निकाली तब तो आपने कहा कि इसमें B Tech वाले भी चलेंगे, आपने एग्जाम कंडक्ट करा लिया, आपने आंसर की कर अब निकाल दिए, और अब आप कह रहे हैं कि नहीं उसके अंदर क्या है कि B Tech वाले नहीं चाहिए थे, हमें सिर्फ वो डिप्लोमा वाले चाहिए। तो जो अधिकारी एसी के कमरे में बैठ के क्या इस गर्मी के मौसम में दशहरी आम खा रहे हैं, कर क्या रहे हैं वो लोग, और क्या सोच के उन्होंने प्लान बनाया था, ये सवाल तो पूछा जाएगा ना अब।
बिल्कुल पूछा जाएगा। और जो आ, आपने वाली बात कही कि आम खा रहे हैं, ये तो हम कल देख रहे थे कि रिपोर्ट में भी चल रही थी सारी बातें।
हाँ।
सवाल ये उठता है कि आप एग्जाम, एक तो बहुत अच्छी बात आपने शुरुआत में की, होता ही नहीं है, इतनी मुश्किल से भर्तियां निकलती हैं निकलती है।
हम्म।
हम सबको पता है किस तरह का एटमॉस्फेयर है कि बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है, और उसका असर ये दिख रहा है कि जो टैलेंटेड युवा बैठे हुए हैं, जो पढ़ते हैं बेचारे, बड़ी मेहनत से पढ़ते हैं, कई कई साल मेहनत करते हैं, उनके साथ अगर इस तरह का बिहेव हो तो नेचुरली फ्रस्ट्रेशन आना, डिप्रेशन आना, आप सोचिए, बिल्कुल ठीक बात है।
अरे भाई पहले वो B Tech करके आया है ना, कि किस परिवार से वो लोग आ रहे हैं संघर्ष करके, B Tech करने के बाद उस तरीके की अपॉर्चुनिटी नहीं है नौकरी की, फिर उसे दूसरी उस चीज़ों में अपनी संभावनाएं तलाशनी पड़ रही है। वहां भी आपने भर्ती निकाली, सब कुछ चंगा सी, उसके बाद फिर स्थिति वही ढाक के तीन पात।
आप ये सोचिए ना कि उनकी आर्थिक स्थिति, मैं देख रहा था वो पूरा प्रोटेस्ट, आर्थिक स्थिति बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनकी ठीक नहीं है, वो किस तरह से तो एग्जाम दे रहे हैं। और आप सोचिए उसके बाद दो साल का पीरियड है, आपने फॉर्म निकाल दिया, दो साल बाद क्या मतलब है एग्जाम लेने का? आपने जब फॉर्म निकाला है तो आप इमीडिएट एग्जाम लीजिए, विद इन अ मंथ लीजिए एग्जाम। ये क्या मतलब होता है कि आप दो दो साल वेट, फिर आपने एग्जाम निकाल रहे हैं, उसके दो साल बाद आप एग्जाम ले रहे हैं, उसका रिजल्ट आ रहा है, और उसके बाद फिर पता लग रहा है।
अरे यहाँ तो दो साल में भी चीजें नहीं हो पा रही ना साफ साफ। क्या चल रहा होता है, मैं ये आपसे समझना चाह रहा हूँ, अधिकारियों के दिमाग में क्या चलता है, कैसे, क्या, कैसे, मतलब आंख मूंद के, चाहे एनटीए हो चाहे कोई भी भर्ती बोर्ड हो, मतलब किस तरीके से यही जिसकी हम बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस में Head Radio Operator की जो भर्ती इन्होंने 936 समथिंग इन्होंने निकाली थी दो हज़ार इक्कीस बाईस में, उसका एग्ज़ाम इन्होंने चुनाव, विधानसभा चुनाव से ठीक पहले निकाली और लोकसभा चुनाव से ठीक पहले उसके एग्ज़ाम भी करा लिए।
देखिए हम सबको पता है एनटीए के,
लग रहा था सब कुछ बढ़िया है, ठीक है, अच्छी बात है भाई, इन्होंने बढ़िया फेयर एग्ज़ाम करा लिया, सब कुछ यहाँ पे पर्चा लीक नहीं हुआ, यहाँ पे एग्ज़ाम में कुछ देरी नहीं हुई, बाद में कह रहे हैं कि आप योग्य नहीं हैं। ये कैसे डिसाइड करते हैं, मैं आपसे समझना चाह रहा हूँ।
और सात दिन के अंदर अयोग्य हो गए हैं।
सात दिन के अंदर अयोग्य हो गई थी, डिसाइड कैसे होता है? रात में ख्याल आता है, कोई ख्वाब आता है कि नहीं कल से आप, मतलब ये तो बिल्कुल निर्मल बाबा स्टाइल टाइप से हो गया।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। और सबसे बड़ी बात तो है जो स्टूडेंट्स की अगर कंसर्न हम देखें तो उनका साफ-साफ कहना है कि उनके मार्क्स चूंकि दूसरे डिप्लोमा वालों के कम आए इस वजह से ऐसा किया जा रहा है, तो ये आरोप उनके, हालांकि इसकी ऑब्वियसली तहकीकात होनी चाहिए, लेकिन सवाल ही उठता है ना कि दो साल के अंदर एग्जाम, एक तो इतना लेट आप एग्जाम कराते हैं किसी भी चीज़ का, भर्ती आपने निकाल दी, दो साल पहले एग्जाम दो साल बाद हो रहा है, उसके बाद रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, आंसर की आ रही है तो उसमें ये पता चल रही है सारी बातें, तो बड़ा it's very frustrating.
हम्म। हाँ। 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 हम्म। हम्म। क्योंकि हम्म। अब अब UP police भर्ती बोर्ड कहता रहा कि B Tech पास भी भर्ती के योग्य हैं। जब बार बार पूछा गया, आरटीआई भी इस पर लगाई गई, ठीक है ना।
हम्म।
यूपी विधानसभा चुनाव से पहले Head Radio Operator की 936 भर्ती निकली थी। बेरोजगार पूछते रहे कि B Tech पास भी भर्ती की योग्य हैं या नहीं है। बार बार मेल पर भी पूछा गया, एक आरटीआई भी इसमें फाइल की गई थी। और आप जानते हैं जब कोई आरटीआई लगती है उसका एक विधि सम्मत उसका एक जवाब भी आता है, उसमें भी सारी चीजें साफ हैं। उसके बाद आप कहते हैं नोटिफिकेशन कि नहीं अब आप भर्ती के योग्य नहीं हैं।
चलिए अभी कोर्ट गए हम ये मामला, तो हो सकता है कोर्ट से इसमें रिलीफ मिलना चाहिए, क्योंकि अगर इतने क्लियर कट बेल्स उन्होंने करे हैं।
हम्म। नहीं, मेरा सवाल तो अधिकारियों से, ये तो अधिकारी डिजाइन कर रहे हैं ना, ये तो ये तो एक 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 टीम गठित करती है ना।
देखिए आप मेरी बात समझिए, यूपी सिपाही भर्ती बोर्ड का जो एग्जाम कैंसिल हुआ उसमें एक्शन हुआ, भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष को हटाया गया।
हम्म।
ठीक यहाँ भी हुआ एनटीए में, एनटीए में भी हमने देखा यही हुआ जब नीट के एग्जाम को लेकर इतनी अनियमितताएं सामने आई। अब सवाल ये उठता है, आपने सवाल बिल्कुल वाजिब किया कि इतना बड़ा बोर्ड बनाया जाता है, उनको सैलरी दी जाती है, वो एग्जाम कंडक्ट कराते हैं।
मैं तो कह रहा हूं कि आप कोई ऐसा, मैंने तो एक सिंपल सी बात कही, हम भी अपने यहाँ कोई प्रोड्यूसर असिस्टेंट प्रोड्यूसर की अगर वैकेंसी निकालते हैं, हम लिखते हैं ना सारी चीज़ें, और उसके अनुसार वो आ, आता है हमारे पास, उसका फिर लिखित होता है, उसका उसका इंटरव्यू होता है, उसके बाद उसकी भर्ती होती है मेरिट के आधार पर जो भी उसमें निकलती हैं चीज़ें।
बिल्कुल ठीक बात है।
हम ये तो नहीं कहते ना उसको नहीं नहीं अब आप योग्य नहीं हो, आप ये क्वालिफिकेशन ही चाहिए हमें, तो वो दूसरी चाहिए। तो भाई तो तुम आप पहले क्यों नहीं कहा आपने फिर?
हम्म, हम्म।
तो ये गुस्सा जायज़ है ना उन लोगों का, और यही सवाल है। इस सवाल का जवाब कौन देगा?
बिल्कुल।
इस सवाल का जवाब तो अधिकारियों को देना होगा ना, भर्ती बोर्ड को देना होगा। आपने कौन से ख्वाबों ख्यालों में भर्ती निकाली थी?
और हम तो चाहते हैं इस मामले में यूपी सरकार को एक्शन लेना चाहिए। हालांकि वो एक, एक एग्रीव्ड पार्टी जो है वो कोर्ट चली गई है, आ, जिन्होंने ये स्टे कराया, उसके बाद दूसरी पार्टी भी कोर्ट चली गई है। अब ऐसे में यूपी सरकार को चाहिए कि वो इसमें यथास्थिति जो कानून सम्मत चीज़ें होती है वो लाए, ताकि न्याय मिल सके उन बच्चों को जो गरीब बच्चे हैं, जो एक आस में मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं, जिनके पास संसाधन नहीं है उसके बावजूद वो पढ़ते हैं, दिन रात पढ़ते हैं, उसके पास कर रहे हैं, नौकरी नहीं दे रहे आप, योग्य नहीं है ये।
ठीक है, बिल्कुल, क्योंकि हम्म, पढ़ते हैं, पास कर रहे हैं, उसके बाद नौकरी नहीं दे रहे, आप कह रहे हैं आप आप योग्य नहीं है, मतलब गजब हाल है।
बिल्कुल आपने ठीक कहा, ये तो बड़ा ही फ्रस्ट्रेटिंग है कि पढ़ रहे हैं, पास हो रहे हैं, डिग्री ले रहे हैं, उसके बाद एग्जाम की जब एग्जाम कंडक्ट हो रहा है और अचानक आप कह रहे हैं no you are not eligible, तो मतलब बड़ा विचित्र स्थिति स्थिति है।
और हाँ। बिल्कुल हास्यास्पद है ये। इस पर इस पर लोग हंसेंगे थोड़े समय बाद। अभी तो लोग गुस्सा हो रहे हैं। लखनऊ में ये प्रोटेस्ट चल रहा है, प्रदर्शन लगातार जारी है और जो पीड़ित अभ्यर्थी हैं उनकी मांग यही है कि हमें जो वादा कहा किया गया था हमसे, जो बात कही गई थी कि आप लोग एलिजिबल हैं, तो फिर अचानक से ऐसा क्या हो गया? हमें हमें पुरानी जो मान्यता थी जिसके आधार पर हमें एलिजिबल बताया गया था उसे बहाल किया जाए, उसे ही लागू किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया चिराग तमाम इस जानकारी के लिए।
Thank you.
यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आज तक डिजिटल।